और बड़ी खबर आपको बता दे ओरीचा में ट्रेन हादसे के 51 घंटे बाद उस रेलवे लाइन को फिर से शुरू कर दिया गया है बालास और लाइन पर ट्रेनों की आवजाही शुरू कर दी गई है दोनों ट्राक पर ट्रेने चलनी शुरू हो गई है और इस दोरान रेल मंतरी अश्वनी वैशनव वहां मौझूद रहे तस्वीरे हम आपको दिखाते हैं जहां कल आप वो तस्वीरे देख रहे थे जो डरा रही थी परिशान कर रही थी आज उस रेलवे लाइन को पूरी तरीके से ठीक कर दे ये तस्वीर आप देखे रेल मंत प्रदान मंतरी वहां पहुंचते हैं खुद हालात की समीक्षा करते हैं लगातार मीटिंग कर रहे हैं लगातार पून कॉल के जरीए ये निर्देश दिये जा रहे हैं कि सुनिश्चित करिए कि हर किसी का स्वास ठीक रहे जो घायल हुआ था और सभी पीरतों को मदद पर किस तरीके से इस रेलवे लाइन को पूरी तरीके से ठीक करके आवाजाही फिर शुरू की गई वापिस ट्रेन का मोमेंट नॉर्मलाइज हो गया है अभी पहली गाड़ी अभी आने वाली है जिन्दगियां इस पटरी पर बेपटरी हो गई थी यहां कई जिन्दगियां गई कई लोगों ने अपनों को खो दिया लेकिन कहते हैं कि चलते रहने का नाम ही जिन्दगी है और इसी लिए शायद कि 51 घंटे के भीतर भीतर इस रेल्वे लाइन को चाहें वो अप लाइन हो ठीक कर दिया गया ताकि आवाजाई को पूरी तरीके से फिर से शुरू किया रह सके देखें यहां पर यह बात एहन है कि रीस्टोरेशन की काम को महद 51 घंटों में पूरा कर लिया है और रेल मंत्री की जहाप तक बात की जा रही है तो जैसे ही इस घटना की खबर आई थी उसके बाद से रेल मंत्री की मौजूदगी पर देखने को मिली है और लगातार के वाल एक दौरा करके देल मंत्री वापस नहीं गए है बलकि लगातार उसी ट्राक पर बने हुए है ऐसे में आप और डाउन क्राइक जिन पर यह अचिदेंट हुआ था उन में से एक ट्राइक जो डाउन ट्राइक है उसमर पहला मुमे पर देख रहे हैं कि दोनों लाइनों को ठीक कर दिया गया है हम भी यह काम ला करते हैं कि आप सब कुछ ठीक रहे और रेल मंत्री जिस तरीके से मौके पर मौजूद रहे हर वक्त यह दिखाता है कि सरकार कितनी गंभी रह पूरे हाथ से को लेकर